डिविजनल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में सिंथेटिक ट्रैक के पास साइट पर एक गोल्फ ग्राउंड विकसित किया जाना चाहिए। खेल और युवा कल्याण मंत्री सुनील केदार ने यह कहा कि इससे शहर में स्कूली खिलाड़ियों को सुविधाएं मिलेगी और राज्य के साथ ही राष्ट्रीय गोल्फरों को भी रोजगार मिलेगा। संभागीय आयुक्त कार्यालय के सभाकक्ष में संभागीय खेल परिसर कार्यकारिणी समिति की बैठक वह उस समय बोल रहे थे, जिसकी अध्यक्षता केदार ने की थी। इस अवसर पर संभागीय आयुक्त डॉक्टर संजीव कुमार, अपर कलेक्टर शिरीष पांडे, जिला खेल अधिकारी अविनाश पंत, जिला परिषद की पूर्व अध्यक्ष सुरेश भोयर उपस्थित थे। खेल परिसर में चल रहे काम को तुरंत पूरा किया जाना चाहिए। 400 मीटर की एथलेटिक रनिंग ट्रैक और युद्ध हॉस्टल पर काम तुरंत पूरा किया जाना चाहिए। साथ ही छात्रावास के जीर्णोद्धार और मरम्मत के लिए खेल परिसर समिति के माध्यम से लोक निर्माण विभाग को 2 करोड़ रुपए हस्तांतरित किए गए हैं। यह काम अंतिम चरण में है और उन्होंने संबंधित अधिकारियों को इसे तुरंत पूरा करने का निर्देश दिया। मंडल खेल परिसर की लीज 2015 में समाप्त हो गई। कलेक्टर ने नवीनीकरण के लिए राजस्व और वन विभाग को 15 साल के लिए पट्टा दिलाने का प्रस्ताव भेजा है। इसमें 15 साल की बजाय 30 साल की लीज नवीनीकरण के लिए भेजी जानी चाहिए। Sport complex, sports hostel, youth hostel और पवेलियन बिल्डिंग में खुले स्थान पर पैनल लगाकर 160 किलोवाट की सौर ऊर्जा परियोजना स्थापित करने का भी प्रस्ताव है। केदार ने संबंधितों को इस परियोजना के लिए प्रोत्साहन देने का निर्देश दिया। खेल परिसर के पश्चिम में सिंथेटिक रनिंग ट्रैक और अन्य खेल सुविधाओं के लिए एक सुरक्षात्मक दीवार के निर्माण के लिए लोक निर्माण विभाग को 33 लाख रुपए प्रदान किए गए हैं। संबंधितों को टेंडर प्रक्रिया पूरी करने के तुरंत बाद काम शुरू करने का निर्देश दिया गया। एक अंतर्राष्ट्रीय मानक बैडमिंटन अकादमी की स्थापना के लिए खेल परिसर के बगल में सार्वजनिक स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी क्षेत्र में एक क्षेत्रीय मनोरोग अस्पताल की स्थापना पर भी चर्चा हुई। शहर में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के बैडमिंटन खिलाड़ी है। शहर की प्रतिष्ठा बढ़ाने और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ियों का उत्पादन करने के लिए बैडमिंटन एकेडमी का होना आवश्यक है, केदार ने इस बार कहा। खेल परिसर में एक स्विमिंग पूल लेने का प्रस्ताव समिति के समक्ष प्रस्तुत किया गया था। उपनिदेशक को निर्देशित किया गया कि वे शहर के सभी स्विमिंग पूलों का दौरा करें और एक रिपोर्ट प्रस्तुत करें कि उन्हें कैसे प्रबंधित किया जाता है, उनका खर्चा और आय और वे खिलाड़ी जो अब तक बन चुके हैं। राज्य की खेल नीति के अनुसार संभागीय मुख्यालय में एक एस्ट्रोटर्फ हॉकी ग्राउंड के निर्माण पर चर्चा की गई। खेल परिसर में परियोजना के तहत नीरी के माध्यम से अपशिष्ट जल उपचार संयंत्र का निर्माण प्रस्तावित है। इस परियोजना के माध्यम से खेल परिसर को प्रतिदिन 1 लाख लीटर उद्यान पानी मिल सकता है। उन्होंने यह भी कहा कि परियोजना की संपूर्ण लागत को केंद्र सरकार को एक विशेष मामले के रूप में लेना चाहिए और परियोजना को तुरंत पूरा किया जाना चाहिए। मौजा हरपुर में श्रम कल्याण विभाग का एक आंशिक स्थिति खेल परिसर है। इसके लिए 50 करोड़ रुपए उपलब्ध कराए जाने चाहिए। खेल विभाग को इसके पूरे होने के बाद ही कॉम्प्लेक्स पर कब्जा करने का भी निर्देश दिया गया था। जिला परिषद के गांव के अंदर और बाहर अतिक्रमण को नियमित करने पर चर्चा हुई। अतिक्रमण को 25 जनवरी तक नियमित किया गया और जमीन आवंटित करने के निर्देश दिए गए।